आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही खस्ता Varki Poori. इतनी सारी लेयर्स बनेंगी और ये इतनी खस्ता बनेंगी खाने में और आप इनको दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। बहुत आसान तरीका मैंने बताया है इस तरह की लेयर्स वाली खस्ता पूरी बनाने का। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। यहाँ मैंने लिया है एक कप मैदा। आप चाहें तो यहाँ पे गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाला है। आधा चम्मच मैंने डाला है कुटी हुई काली मिर्च। आधा चम्मच हम डालेंगे अजवाइन और अजवाइन को इस तरह से हाथों में मसल कर हमको डालना है। और यहाँ मैंने लिया है दो टेबलस्पून देसी घी। घी को मैंने गर्म कर लिया था और उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है। अब ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से मिला लेंगे और इस तरह से मुट्ठी बाँध के देखेंगे बहुत अच्छी तरह से हमारा मोयन लग चुका है मैदे में। अब इसमें पानी ऐड करके थोड़े थोड़े अमाउंट में पानी ऐड करेंगे और एक सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। यहाँ हमें आटे को बहुत ज़्यादा कड़क नहीं करना है और बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं करना है। नॉर्मल हम जिस तरह से आटा लगाते हैं वैसे ही आटा लगाया है। अब थोड़ा सा घी डाल के इसको अच्छे से चिकना कर देंगे और इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम साटा तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो टेबलस्पून देसी घी, उसको मैंने गर्म किया है और उसमें हम डाल रहे हैं दो चम्मच चावल का आटा और इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चावल के आटे की जगह कॉर्नफ्लोर या मैदे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन चावल के आटे से ये पूरी बहुत ही खस्ता बनती है। अब बस इस तरह का पेस्ट तैयार हो जाएगा। इसको हम रख देंगे फ्रिज में थोड़ी देर के लिए। आप देखेंगे दो मिनट में ये अच्छे से जम जाएगा। और अब जो हमने मैदा गूँथ के रखा है उसको तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब एक बार फिर से इसको अच्छे से मसल लेंगे ताकि एकदम से सॉफ्ट हो जाए। अब इसके पेड़े बना लेंगे। तो मैं नॉर्मल साइज़ के पेड़े तैयार करूँगी। इस आटे में से तकरीबन हमारे तीन पेड़े बन के तैयार होंगे। देखिए, अब एक पेड़ा मैंने ले लिया है। अब जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं उसी तरह से हमें इसको बेलना है। काफ़ी बड़ा करेंगे और यहाँ बहुत ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है। और जो साटा हमने तैयार किया था देखिए इस तरह से जम चुका है। एक बार इसको अच्छे से मिक्स करके और एक चम्मच मैंने साटे का इस्तेमाल किया है। इसको बहुत अच्छी तरह से इस रोटी पर फैला देंगे। बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाना है और बस किनारे से पकड़ के एक तरफ से इसका रोल बनाते जाएँगे। अब यहाँ आप बिल्कुल टाइट रोल बनाएं, यहाँ पे जगह छूटनी नहीं चाहिए, ढीला नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी जो परतें हैं वो बहुत अच्छी तैयार नहीं होंगी। बस इस तरह से इसको लपेटते हुए एक रोल तैयार करेंगे और बहुत अच्छी तरह से इसको इस तरह से घुमा के फिट कर देंगे। तो देखिए रोल बन के तैयार हो गया है। अब साइड के जो है हिस्सा वो हम निकाल देंगे और इस तरह से बड़े-बड़े हम लोग लोई बना के तैयार करेंगे। देखिए इस तरह से हमें तैयार करना है। अब आप देखिए इस तरह से आपके बहुत सारे लेयर्स हमें अंदर दिखेंगे। आप जितना बड़ा रोटी को बेलेंगे उतनी ही ज़्यादा लेयर्स इसमें बनेंगी। तो बस इस तरह से देखिए तैयार हो गया है।
अब एक देखिए, मैं जिस तरह से आपको बता रही हूँ, एक साइड जो खुला हुआ साइड है उसको हम पैक करके हाथों से दबा देंगे ताकि ये तलते वक्त खुले ना, इस बात का ध्यान रखना है। लास्ट वाला जो साइड है उसको नीचे दबा के और अच्छे से हम जॉइंट कर देंगे। अब हल्के हल्के हाथों से इसे हमें बेलना है। कितना बेलना आप देख सकते हैं, इस तरह से आप एक छोटी सी पूरी हम बनाते हैं उस तरह से हम इसको बेल लेंगे, लेकिन बेलते वक्त हमें बहुत ही हल्के हाथों से काम करना है। तो इस तरह से सारी हम बेल के तैयार कर लेंगे। और यहाँ मैंने तेल गरम करने रखा है। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नॉर्मल टेम्परेचर होना चाहिए तेल का। इससे हमारी जो पूरी है बहुत अच्छी तरह से फ्राई होंगी और बहुत ही खस्ता और कुरकुरी बनेंगी। तो इस तरह से हम डाल देंगे। आप थोड़ी देर में देखेंगे बहुत अच्छी तरह से इसमें से परतें आपको खुलती हुई दिखेंगी और धीरे धीरे जैसे ये फ्राई होती जाएंगी इसमें से आप ढेर सारी परतें आप देखेंगे निकलेंगी। तो बस इस तरह से हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे इन बरकी पूरियों को फ्राई करके निकालना है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से हमारी लेयर्स खुल के दिख रही हैं और जैसे जैसे हम इसको फ्राई करके निकालेंगे थोड़ी देर के बाद ये सारी परतें जो हैं आपको एकदम से खिलती हुई नज़र आएंगी। तो बस इस तरह से हम बहुत अच्छी तरह फ्राई करके निकाल देंगे। तो बहुत ही क्रिस्पी ये खस्ता पूरी हमारी तैयार हुई है। देखिए बहुत सारी लेयर्स इसमें हैं। आप इसको एयरटाइट डब्बे में रखें, दो महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। तो आप इसको चाय के साथ या नाश्ते के साथ एंजॉय कर सकते। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और रेसिपी को शेयर करें। Thank you.